गाइस एक इंसान को सुअर का दिल लगा दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है गाइस। यूनाइटेड स्टेट्स के सर्जन ने पिग का जो हार्ट है, सुअर का जो दिल है, हृदय जो है, वो ह्यूमन पेशेंट के अंदर transplant कर दिया और ये मेडिकल साइंस में पूरे दुनिया भर का पहला सक्सेसफुल केस हम लोग को नजर आ रहा है, देखने को मिल रहा है। आपसे क्वेश्चन जेनो ट्रांसप्लांटेशन से रिलेटेड पूछा जाएगा, तो ये चीज याद रखना कि जेनो ट्रांसप्लांटेशन क्या होता है। तो ये एक ऐसी प्रक्रिया, एक ऐसी प्रोसेस हम लोग को देखने को मिलती है जिसमें जो अलग-अलग स्पीसीज जो होती हैं, यानी कि एक स्पीसीज दूसरे से अलग होती है, जैसे पिग और ह्यूमन, जो अभी का केस की अगर हम लोग बात करें, पिग और ह्यूमन, तो जैसे कि पिग जो है उसके दिल को ह्यूमन में जो है वो लगा दिया, राइट, ह्यूमन में transplant कर दिया, तो जो मेंबर्स होते हैं अलग-अलग स्पीसीज के, उनके जो टिश्यूज हैं या उनके जो ऑर्गन्स हैं उनको जो transplant किया जाता है या उनकी ग्राफ्टिंग होती है, तो इस प्रक्रिया को जेनो ट्रांसप्लांटेशन कहा जाता है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। और दशकों से, डिकेड से आधुनिक चिकित्सा यानी कि मॉडर्न मेडिकल साइंस, चिकित्सा विज्ञान, इसके द्वारा इसका अनुसरण किया जा रहा था। काफी डिकेड से इस चीज को परस्यू किए, किया जा रहा था, जेनो ट्रांसप्लांटेशन को, लेकिन विशेषज्ञों के लिए किसी दूसरी प्रजाति के किसी अंग को प्रतिरोपी किए यानी कि transplant किए जाने वाले व्यक्ति की प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा अस्वीकार किए जाने और रोगियों के लिए इसके घातक परिणाम होने संबंधी चुनौती को पार करना मुश्किल रहा है अभी तक। मतलब डिकेड से हम लोग को, दशकों से हम लोग को देखने को मिल रहा है। और आपको यह भी पता है गाइस कि हमारा जो इम्यून सिस्टम जो होता है वो किसी भी पर्टिकुलर फॉरेन ऑब्जेक्ट को हमारी बॉडी के अंदर आने नहीं देता। ये हमारे इम्यून सिस्टम के बारे में आपको पता होगा, कोरोना वायरस के समय पर बहुत बार आपने इम्यून सिस्टम से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़े हैं, तो आप जानते ही हैं इस चीज के बारे में कि हमारा इम्यून सिस्टम कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट यानी कि कोई भी वायरस अगर हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है, वायरस की बात कर रहा हूं मैं तो सिंपल से, ऑर्गन तो बहुत बड़ी और दूर की बात है, कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट हमारी बॉडी के अंदर एंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम तुरंत उसको भगा देता है, क्योंकि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बिल्कुल भी फ्रेंडली नहीं है फॉरेन ऑब्जेक्ट से। जैसे ही कोई फॉरेन ऑब्जेक्ट पकड़ता है कि हमारी बॉडी के अंदर आए, तुरंत उसको निपटाएगा, तुरंत उसको भगाएगा, राइट। तो प्रॉब्लम यही थी कि अगर किसी दूसरी प्रजाति के ऑर्गन को अगर हमारी बॉडी में, ह्यूमन की बॉडी में डाला जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारा इम्यून सिस्टम उस पर अटैक कर देगा, राइट, उसको निपटा देगा, उसको रहने नहीं देगा अंदर। तो ये एक बड़ी दिक्कत थी। और दूसरी एक दिक्कत थी कि अरे यार जो पेशेंट्स वगैरह जो हैं इनके घातक परिणाम हो सकते हैं, ये मर सकते हैं, इनकी जान जा सकती है। तो ऐसे चैलेंजेस थे, तो जिसके कारण से ये सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था। बट अभी जो सक्सेसफुल हुआ है उसके पीछे हुआ क्या है एग्जैक्टली, तो आप जानते हैं गाइस कि हमारी जो साइंस है काफी आगे बढ़ गई। आज की डेट में हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग करते हैं। तो हुआ यह है कि जो पिग का जो दिल है, हार्ट जो है, हृदय है, उसकी जेनेटिक इंजीनियरिंग हुई है, मतलब एडिटिंग हुई है उसके जीन्स की।
साइंटिस्ट ने तीन जीन्स को रिमूव किया है, राइट। पहला जीन तो सबसे पहला यही है कि यार मतलब ऐसी जो भी चीज है जिसको ह्यूमन जो बॉडी है वो एक्सेप्ट नहीं करती, जो रिजेक्शन करती है पिग के ऑर्गन्स को ह्यूमन के द्वारा, तो उस जीन को हटा दिया गया, राइट। मतलब कि हमारी बॉडी जो है उसको रिजेक्ट ना करे, तो सबसे पहले उसको हटाना था हमें, राइट। क्योंकि अगर हमारी बॉडी अगर पिग के इस पर्टिकुलर जीन को आइडेंटिफाई करे के रिजेक्ट कर देगी तो ऑब्वियस बात है वो वैसी ऑपरेशन फेल हो जाएगा, सक्सेसफुल होएगा ही नहीं। तो सबसे पहले ये चीज करनी थी हमें कि पिग के ऑर्गन्स में उस जीन को हटाना था जिस जो जीन को आइडेंटिफाई करके हमारी बॉडी उसको रिजेक्ट करती। और साथ ही साथ पिग का जो हार्ट का टिश्यू है वो काफी तेजी से ग्रो करता है, बहुत तेजी से ग्रो होता है, ये एक्सेसिव ग्रोथ इसकी होती है। तो अब इतना ज्यादा ग्रो होगा तो ऑब्वियसली बात है इंसान वैसे ही मर जाएगा ह्यूमन। तो उसको हम लोग को हटाना था, उसको निपटाना था, उसको खत्म करना था, क्योंकि ह्यूमन का हार्ट जो होता है उसके फिस्ट के बराबर होता है, आपको पता होगा मुट्ठी के बराबर, राइट। तो एकदम उसको ग्रो भी कर, कर नहीं सकते एकदम ज्यादा, नहीं तो फिर दिक्कत आ जाएगी, वैसे ही मर जाएगा इंसान, राइट। और इसके अलावा छह ह्यूमन के जो जीन्स हैं तो उसको ऐसा हमें बनाना था कि ह्यूमन बॉडी के अंदर जैसे ही पिग जीनोम आए, जैसे ही पिग जीनोम को इंसर्ट करे तो ह्यूमन बॉडी उसको एक्सेप्ट कर ले। तो ये चीज करनी थी हमें। तो इस प्रकार से बताया गया कि 10 यूनिक जीन एडिटिंग हुई है टोटल, राइट। और ये की गई है यूएसए की बायोटेक कंपनी फर्म रेविविकोर। तो रेविविकोर थोड़ा सा ये ध्यान में रखना, ये नाम, ये नाम आपसे पूछा जा सकता है स्टेट Civil Services में। वैसे तो UPSC शायद ना पूछे, बट फिर भी जनरल नॉलेज के लिए ये चीज आप ध्यान में रखना, क्योंकि UPSC आपसे ज्यादातर इंटरेस्ट, इंटरेस्टेड होगी xenotransplantation से रिलेटेड, और अभी जो नई रिसर्च जो हुई है इस फील्ड में उसके बारे में, या फिर ये पूरी प्रोसेस क्या है इसके बारे में UPSC आपसे पूछने में इंटरेस्टेड रहेगी। अब पिग को ही क्यों चुना ये UPSC आपसे पूछ सकती है, तो आपको ध्यान में रखना है कि पिग जो है वो काफी ज्यादा पॉपुलर है organ transplantation के मामले में, क्योंकि उसका जो ऑर्गन है वो काफी हद तक ह्यूमन के जैसा ही है, सिमिलर है, राइट। और ये आसानी से इसकी जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है वो की जा सकती है, राइट। पिग के जो दिल है, ऑर्गन्स है, टिश्यूज है उसकी। और ऑर्गन शॉर्टेज की प्रॉब्लम भी जो है आप जानते हैं गाइस इंडिया के अंदर, तो ये वाला पॉइंट तो आप डेफिनेटली मेंस में उपयोग कर सकते हैं कि इंडिया के अंदर पेशेंट जो है हर साल लिवर ट्रांसप्लांटेशन के पेशेंट पच्चीस हजार से तीस हजार हमें देखने को मिलते हैं, बट पच्चीस हजार से तीस हजार पेशेंट में से मात्र पंद्रह सौ को ही जो है वो ट्रांसप्लांटेशन रिसीव हो पाता है। मात्र पंद्रह सौ, कहां पच्चीस हजार, तीस हजार और कहां पंद्रह सौ, आप सोचिए। तो इतना बुरी स्थिति है इंडिया के अंदर। और अगर हम वही बात करें हार्ट फेलियर्स की, तो हर साल बताया जाता है कि लगभग पचास हजार जो लोग हैं वो हार्ट फेलियर, फेलियर सफर करते हैं, और इनमें से मात्र दस से पंद्रह ही heart transplant हो पाते हैं हर साल। पचास हजार कहां और कहां दस से पंद्रह, आप सोचो कितना बुरा आंकड़ा है ये। और सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल जो है, सबसे बड़ी चुनौती, बाधा आप कह सकते हैं ट्रांसप्लांटेशन की यह है कि वो ऑर्गन रिजेक्ट कर देता है। तो साइंटिस्ट जो है वो जेनेटिक एडिटिंग के माध्यम से, जेनेटिक इंजीनियरिंग के माध्यम से पिग के ऑर्गन को ऑल्टर करने, उसमें चेंजेस लेकर आ रहे हैं और उसको एक्सेप्टेबल बना रहे हैं, जिससे कि ह्यूमन जो है, ह्यूमन बॉडी जो है उसको एक्सेप्ट कर ले। और इससे पहले भी जेनो ट्रांसप्लांटेशन की कोशिश की गई, जैसे कि बताया गया कि लिवर, किडनी, heart transplant जो है वो लिए गए। बताया गया कि नॉन ह्यूमन से ह्यूमन में जो है वो ट्रांसफर किए गए नाइनटीन सेवेंटीज के समय पर, बट काफी मेजोरिटी जो थी उनमें से वो फेल हुई। क्यों फेल हुई? क्योंकि ऑर्गन रिजेक्शन या और हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो किसी भी फॉरेन ऑब्जेक्ट को बॉडी के अंदर एंटर नहीं करने देता, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, तो वही उसको जो है वो निपटा देता है, मार देता है। तो कुछ फैक्ट्स ध्यान में रखो, जैसे 1984 में एक छोटी बच्ची, मतलब वो था, बच्चा था एक छोटा इन्फेंट जो था, एक मानव शिशु जो था, राइट, तो उसको हार्ट जो है वो लगाया गया, किससे? बैबून से। बैबून क्या है? एक बंदर जैसी दिखने वाली बंदर की प्रजाति हम लोग को देखने को मिलती है, बैबून। तो इसका जो है वो दिल लगाया गया, बट वो बच्ची जो थी वो 21 दिन बाद जो है वो मर गई थी transplant के, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली। फिर नाइनटीन नाइंटीज़ के समय पर भी प्रॉब्लम ये हो रही थी कि जो प्राइमेट्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं उनसे वायरस काफी ज्यादा फैलते हैं, तो इसी समय फिर पिग जो है वो हाईलाइट में आया कि पिग में रिसर्च करें। फिर 2017 में चाइनीज सर्जन ने क्या किया, एक इंसान जो, जो थे उनकी आंखों की रोशनी वापस लाने के लिए पिग का कॉर्निया यूज किया, पिग का कॉर्निया यूज किया। फिर 2020 में यूनाइटेड स्टेट्स के एक्सपर्ट्स ने जेनेटिकली ऑल्टर्ड किडनी जो है वो ब्रेन डेड पर्सन को अटैच करी थी, राइट, रिसर्च किया था पिग के ऑर्गन्स के माध्यम से, राइट। तो काफी रिसर्च जो है वो हो चुकी है। तो जेनो ट्रांसप्लांटेशन थोड़ा सा ध्यान में रखना, और अभी जो पूरा केस सामने आया है तो उसके बारे में बस आपको एक आइडिया होना चाहिए। तो ये था गाइस पूरा वो टॉपिक, उम्मीद करता हूं अच्छे से ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा।